नमस्कार दोस्तों, all Hindi idea YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप Paytm wallet का पैसा बैंक में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं वो भी without KYC के, तो कैसे कर सकते हैं, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। जैसे कि मेरा पेटीएम बैलेंस आप देख सकते हो, इसको अभी मैं लाइव अभी मैं ट्रांसफ़र करके दिखाऊंगा बैंक अकाउंट में। कैसे करना है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। और अगर मैं चार्जेस की बात करूं तो आपका कोई भी चार्ज नहीं लगेगा, ज़ीरो परसेंट चार्ज पे आप अपने Paytm wallet का पैसा बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपने KYC नहीं कर रखा है तो भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ, मेरे अकाउंट पे मैंने KYC नहीं कर रखा है। प्रोफाइल सेटिंग पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ कि इस पर मैंने KYC नहीं कर रखा, फिर भी मैं ट्रांसफ़र कर लूँगा। यहाँ पर आप देखिएगा, प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर लिखा हुआ है अपडेट KYC. इसका मतलब है कि मेरे नंबर पे, अ, KYC अपडेट नहीं कर रखी है, फिर भी इसी में Paytm wallet का पैसा बैंक में ट्रांसफ़र करूँगा, वो भी ज़ीरो परसेंट से। अगर आपने KYC नहीं कर रखा है और या फिर आपने KYC कर रखा है तो आप कर ही सकते हैं। तो दोनों ही कंडीशन में आप अपना Paytm wallet का पैसा बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। उसके बाद में आप पेटीएम को ओपन कर लीजिए और आप यहाँ पर पासबुक पर क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद में पेटीएम बैलेंस पर क्लिक करना है और यहाँ पर अगर आप Paytm wallet पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सेंड मनी टू बैंक। इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें अपग्रेड के लिए बोलेगा, यानी हमारा KYC होना चाहिए तभी हम बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जिनका KYC कर रखा है तो यहाँ से आप डायरेक्ट ही ऑप्शन आ जाएगा बैंक में ट्रांसफ़र करने का, तो यहाँ से कर लीजिएगा। अब हम बात करते हैं कि जिन्होंने KYC नहीं कर रखा है तो उनके लिए क्या करना है। तो आपको इस वाले ऑप्शन से नहीं होगा ट्रांसफ़र, तो बैक कर लीजिएगा आप। और यहाँ पर मैं आपको स्कैन लिखा हुआ है तो आपको एक क्यूआर कोड स्कैन करना होगा। ये क्यूआर कोड कैसे और कहाँ से मिलेगा वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो एक बार आप प्रोसेस जान लीजिए। चलिए यहाँ पर मैं क्यूआर कोड मैंने स्कैन कर लिया। उसके बाद में यहाँ पर जो भी अमाउंट आपका Paytm wallet का बैंक में ट्रांसफ़र करना वो आप यहाँ पर डाल दीजिएगा। तो चलिए यहाँ से मैं बैक करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर पेटीएम बैलेंस का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ से मैं इस, इसको ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। तो चलिए यहाँ से मैंने इसको पचास रुपये ट्रांसफ़र कर दिए और ये मेरा ट्रांसफ़र भी हो गया। ठीक है, आपको ये क्यूआर कोड कैसे जनरेट करना वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको प्रूफ दे देता हूँ मेरा Paytm wallet का बैलेंस दिखाकर। यहाँ पर आप देख सकते हो अब पचपन रुपये ही रहा है, यानी मेरा जो पचास रुपये है ये ट्रांसफ़र हो चुका है, वो भी Paytm wallet से हुआ है। तो दोस्तों ये क्यूआर कोड आप कैसे जनरेट करेंगे तो मैं आपको बता दूं।
जैसे कि यहाँ पर आप आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर से आपको पेटीएम फॉर बिजनेस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। ये आपको किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में करना है, अपने परिवार के किसी सदस्य के उनके अपना डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद में इसके अंदर आपको एक अकाउंट बनाना पड़ेगा, ठीक है। इसके अंदर आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा जो पे पेटीएम बिजनेस का होगा, और उसके बाद में जो भी आपका Paytm wallet का पैसा है वो आप इसमें ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक बैंक अकाउंट ऐड करना है, जैसे कि यहाँ पर मैंने एक बैंक अकाउंट ऐड कर रखा है, तो आपका ऐड कर दीजिएगा, जो आप अगले दिन आपके अकाउंट में पैसा ऐड हो जाएगा। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो आप किसी भी शॉप पर ऐसा मर्चेंट अकाउंट बना होता है तो वहाँ पे उनको आप Paytm wallet से पेमेंट कर दीजिए और उनसे आप कैश ले सकते हैं। तो दोनों ही मैंने ऑप्शन बता दिए, बिना KYC के आप कैसे कर सकते हैं। तो I hope इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल रही होगी।